Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम देखने वाले हैं जो आपका School of Specialised Excellence है उसके लिए कि उसमें किस तरीके से हम जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उसे किस तरीके से fill करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि class 9th के लिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म्स जो हैं वो आ चुके हैं, Admission forms आ चुकी हैं, आप उसे बहुत आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो आज हम उसका मेथड जान लेते हैं और किन किन बातों को हमें ध्यान में रखकर उसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें आज हम जान लेते हैं इस वीडियो में। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखना है। स्पेशली ये वीडियो class 9th के स्टूडेंट्स के लिए है एंड अगर class 11th का स्टूडेंट भी इसे देख रहा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो सभी के लिए इक्वल होता है। बाय the way अभी class 11th के लिए कोई भी Admission form जो है वो नहीं हुआ आया है, ठीक है। और आपको पता होगा कि स्कूल का नाम चेंज करके doctor Bhimrao Ambedkar School of Specialised Excellence रख दिया गया है, ठीक है। तो चलते हैं अपने एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप एक वेबसाइट निकालेंगे जिसका नाम क्या है, W W W dot edudel dot nic dot in. इस वेबसाइट को जैसे ही आप खोलेंगे उसके बाद आपको नीचे कुछ चीज़ें दिखेंगी गूगल पे, जैसे कि आपको School of Specialised Excellence का दिखेगा, पब्लिक, अ, सर्कुलर्स दिखेंगे एंड एकेडमिक ईयर के लिए दिखेगा, बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें दिखेंगी। तो आपको फटाफट से अपना SOSE जो है उसे ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपके पास इस कलर, ये जो पेज है, ये जो स्क्रीन है, कुछ इस तरीके से खुल जाएगी। एंड then आपको क्या करना है, उसके बाद आपको ये तो पता ही है कि class 9th के लिए अब Admission forms जो हैं वो आ चुकी हैं। तो इस वीडियो में ये भी बताऊंगी कि आपकी लास्ट डेट कब की है, Admission form जो है वो कब तक भरे जाएंगे, आपका करेक्शन विंडो कब तक ओपन रहेगा, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा एंड मे बी आपके एग्जाम्स कब होंगे। I think हमें ये सारी बातें इस वीडियो में पता चलने वाली है। तो उसके बाद जब ये पेज आपका आ जाए, आपको ये जो अप्लाई now है, यहाँ पे एक बॉक्स बना हुआ है बहुत ही सुंदर सा, अप्लाई now, इसे फटाफट से खोल लेना है। तो चलिए मेरे साथ इसे देखते हैं। मैंने इसे ओपन किया, उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा doctor Bhimrao Ambedkar School of Specialised Excellence Admission 2023। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 23 लिखा हुआ है, 22 वाला जो पोर्टल था अब वो बंद हो चुका है एंड then हमारा 23 वाला निकल गया है जो कि हमें fill करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको register ID, password, verification and all that सब कुछ मिलेगा। इससे हमको कोई भी काम नहीं है क्योंकि आप अभी न्यू रजिस्ट्रेशन करने वाले हैं। सो ऑब्वियसली आपको बिल्कुल नीचे आ जाना है एंड then आप अपने न्यू जो रजिस्ट्रेशन है उस पर क्लिक करेंगे। मैंने भी यहाँ पे क्लिक कर दिया है। दोबारा से एक पोर्टल खुलेगा।
उसमें फिर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी हुई हैं कि आप ऑनलाइन जो Ambedkar S O S C admission form जो है आप भरने वाले हैं, आपका एकेडमिक ईयर रहेगा 23 से 24 का, उसके लिए कुछ सिंपल एंड बेसिक इंस्ट्रक्शंस है जिसको ध्यान में रखते हुए आपको ये करना है। तो सबसे पहले हम इन इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लेते हैं। तो मेरे ख्याल से सबको पता है कि जो class 9th है उसमें कितने आपके डोमेन सब्जेक्ट्स हैं। इस बार 5 आपके डोमेन सब्जेक्ट्स हैं, कौन कौन से हैं फटाफट से कमेंट करके बता दो और अपनी अटेंडेंस दो, जल्दी से अपना नाम बताओ, अपनी क्लास बताओ, ठीक है। और आप किस डोमेन सब्जेक्ट को लेने वाले हैं, मेरे ख्याल से अभी तक आपने ये सोच लिया होगा, अगर सोचा है तो जल्दी से मुझे बताओ। और आपने फ्यूचर प्लान क्या किया है कि आप फ्यूचर में क्या बनना चाहते हैं ताकि आप इस डोमेन को लें। जैसे कि कोई stem ले रहा है तो वो क्या बनेगा, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा या फिर कोई अलग हटके लाइन में जाएगा। सभी चीज़ें आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मुझे आपकी कमेंट पढ़ के स्पेशली बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है। तो जो आपके 5 सब्जेक्ट्स हैं वो है stem, ह्यूमैनिटीज़, PVA यानी कि परफॉर्मिंग एंड विजुअल आर्ट्स, आपका high and twenty first century skill HE 21 and आपका आर्मी जो वाला स्कूल है army preparatory forces school, sorry army forces preparatory school, ठीक है, AFPS, ये है class 9th के लिए पाँचों के पाँचों आपके सब्जेक्ट्स, ठीक है। तो इन सब में आप फॉर्म जो है वो fill कर सकते हैं अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली एंड अपने करियर को देखते हुए कि आपको किस फील्ड में करियर आगे बनाना है। अभी सबसे मेन मुद्दा जो आपका आता है, जो कि आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, वो है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कि आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली आपकी सारी चीज़ें होनी चाहिए। अगर उसमें से एक भी चीज़ हट जाती है तो जब आपका एडमिशन पूरा का पूरा हो जाएगा, आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा, उसके बाद जब आप एडमिशन के प्रोसेस में एंटर करेंगे तो फिर आपको दिक्कत होगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये चीज़ ध्यान से पढ़ लेनी है। इन्होंने कहा है कि जो आपका रेजिडेंस प्रूफ है वो होना चाहिए स्कूल का। अब इन्होंने अंदर क्या कहा है, अंदर कहा है इन्होंने Ambedkar SOSE admissions are open for students who are resident of NCT of Delhi, यानी कि जो दिल्ली में है, यानी कि जिनका जो रेजिडेंस है, यानी कि जहाँ पर जो बच्चा दिल्ली में रहता है केवल वही भर सकता है SOSE admission form को, ठीक है, वही वैलिड होगा और उसको अपना एड्रेस प्रूफ भी साथ में देना पड़ेगा, ठीक है। Are studying in a recognise school of NCT, यानी कि वो जो बच्चा है जो SOSE के फॉर्म को भरेगा वो एक रिकॉग्नाइज्ड स्कूल में पढ़ता हो। अब स्कूल दोनों हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है both the residence and the school conditions need to be meet to be eligible for admission in ASOSES, यानी कि अंबेडकर SOSE, ठीक है। ध्यान रहे मैंने अभी जो जो आपको बताया, यानी कि आपका जो प्रूफ है वो बेसिकली दिल्ली का होना चाहिए, दिल्ली का नहीं होगा। मान लीजिए किसी किसी के जो आधार कार्ड है उसमें बिहार का होता है, किसी की में उत्तराखंड का होता है, किसी के में हरियाणा का होता है, किसी की में आपका एमपी का होता है, ठीक है। तो ये अलग अलग स्टेट्स के जो आपके आधार कार्ड में दिया हुआ है आपका एड्रेस, प्लीज़ उसे चेंज करा लीजिए। अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपको वहाँ का एड्रेस जो है वो अपडेट करा लेना चाहिए, उसमें आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक दो वीक लग जाएंगे। तो अभी करा लो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, बाद में फिर टाइम नहीं मिलता है। इसलिए काफ़ी सारे बच्चों का पिछले साल भी सिलेक्शन होते होते रह गया था, ठीक है। इन्होंने एक नोट दिया है छोटा सा, वो क्या है कि students currently enrolled in class ninth और above in the academic year 2022-23 are not eligible to apply for admissions. यानी कि जो बच्चा इस साल 22 के सेशन में नाइन्थ क्लास में है या फिर उससे ज़्यादा बड़ी जो एकेडमिक ईयर है, यानी कि नाइन्थ में है, टेंथ में है, वो बच्चा इस फॉर्म को नहीं भर सकता है, वो एलिजिबल नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे एज लिमिट है, एज लिमिट का बड़ा ही चक्कर रहता है, उसे भी समझेंगे। तो एज लिमिट में आपका क्या होता है कि जो आपकी नॉर्मल एज क्राइटेरिया है उसमें विदाउट एनी रिलैक्सेशन, उसमें क्या होता है, उसमें आपका जो एज है वो आपकी 31 और आपका महीना तीसरा है, यानी कि हमारा मार्च का है, एंड 2023, यानी कि जो आपका थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 है, इससे पहले पहले की एज आपकी होनी चाहिए। इसके बाद अगर आप मान लीजिए 31 मार्च 2023 के बाद आप 10 अप्रैल को, 10 अप्रैल 2023 को आप 13 साल के हो रहे हैं तो मान्य नहीं होगा। या फिर अगर आप 31 मार्च 2023 से पहले, मतलब कि मान लीजिए इकतीस मार्च 2023 से पहले अगर आप 15 साल से छोटे हैं तो तो आपका हो जाएगा, लेकिन अगर आप 31 मार्च 2023 से पहले ही आप 15 साल से बड़े हो जाते हैं तो फिर वो नहीं माना जाएगा, ठीक है, क्लियर है। यानी कि बेसिकली यहाँ पे जो class 9th है उसका एक ये एज लिमिट है, वो क्या है कि चाहे तो बच्चा 13 साल का हो चाहे 15 साल से कम का हो, लेकिन बच्चा 13 से कम का और 15 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद इन्होंने एक और चीज़ कही है कि जो आपका एट्थ क्लास का एकेडमिक सेशन है वो 2022 से 23 का हो और किसी रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से हो, वो बच्चे एज जो है उनकी बिल्कुल सही हो तो वो बच्चे क्या हैं, वो एलिजिबल हो जाएंगे अपना फॉर्म फिल करने के लिए। अब यहाँ पे रिजर्वेशन सर्टिफिकेट्स की भी बात कर ली जाए, क्योंकि कुछ जो कैटेगरीज है उनको रिजर्वेशन मिलती है, तो उनमें क्या है कि जो candidates apply under the reserved category should have a valid certificate approved by the government of NCT of Delhi। यानी कि जो कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं किसी रिजर्व कैंडी जो कैटेगरी है उसके अंडर, तो उनके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है, जो कि आपका एनसीटी अप्रूवल होना चाहिए, government of NCT of Delhi approval होना चाहिए, ठीक है, वही बच्चे कर सकते हैं। ओके, उसके बाद इन्होंने कहा है in case of OBC certificate only certificates issued by the government of NCT of Delhi will be considered valid। यानी कि जो आपका ओबीसी है, ओबीसी उनके केस में भी बिल्कुल सेम होगा। ओबीसी के केस में उनके पास भी government of NCT of Delhi जो है उसका वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब बात करते हैं क्वालिफाइंग कट ऑफ स्कोर की, तो वो क्या रहने वाला है। तो इन्होंने यहाँ पे बोला है हमें कि जो आपका अंबेडकर स्पेशलाइज्ड स्कूल है उसमें क्या है, उसमें जो आपकी मिनिमम क्वालिफाइंग एप्टीट्यूड होगा वो पर्टिकुलर डोमेन में होना चाहिए, जो कि आ, उनके इंटरेस्ट के ऊपर होता है, बिलोंग कैंडिडेट के इंटरेस्ट के अंडर होती है ये सारी चीज़ें, ठीक है। और फिर इन्होंने कहा है कि जो आपका मार्क्स हैं वो आपको बाद में बता दिए जाएंगे जब आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हो जाएगा, एंड कट ऑफ जो है वो भी आपकी बाद में डिसाइड जो है वो कर दी जाएगी। सिंपली बात ये है। इन्होंने कुछ नोट भी दिया है, वो भी पढ़ लेते हैं। नोट में इन्होंने दिया है the there are two types of cut offs, the admission cut off which is the last score point at which admission will be given to a student based on the ability of seats, and the qualifying cutoff which is the minimum marks a candidate needs to score to be eligible for admission। यानी कि इन्होंने कहा है कट ऑफ जो है वो टू टाइप्स की होती है। टू टाइप्स की कौन सी? एक कट ऑफ आपकी बिल्कुल लास्ट वाली कट ऑफ होती है, एडमिशन कट ऑफ जिसको हम बोलते हैं, जो कि भाई आपकी वो कट ऑफ में आपका नंबर आ गया तो आपका एडमिशन पक्का पक्का है अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है। दूसरी कट ऑफ का इन्होंने बताया है कि कुछ क्वालिफाई कट ऑफ होती है। क्वालिफाई कट ऑफ का मतलब है कि कुछ मिनिमम मार्क्स इतने तय कर दिए जाते हैं कि इतने तो कैंडिडेट के आने ही चाहिए, और अगर इतने आए हैं तो वो पास है, और अगर फिर बाद में एडमिशन जो कट ऑफ है वो लगेगी और उसमें उसका नंबर आ जाता है तो ठीक है, नहीं आता तो फिर उनका एडमिशन नहीं होगा, ठीक। फिर इन्होंने रिजर्वेशंस की भी बात कर दी है कि कुछ ये जो कास्ट है आपकी कैटेगरी, जो कास्ट होती है आपकी, उसके अंडर आपके कौन कौन से जो कैटेगरीज है उनको क्या मिलेगी, रिजर्वेशन मिलेगी, कितने परसेंट की मिलेगी, तो आप सभी देख सकते हैं। ओबीसी को 27% की रिजर्वेशन मिलेगी, एससी को 15% की मिलेगी, और जो आपका एसटी है उसको 7.5% की मिलेगी, एंड सीडब्ल्यूएसएन को 3% की जो रिजर्वेशन है वो मिलेगी, ठीक है। उसके बाद अब सीधे हम चलते हैं आपके प्रीवियस स्कूल की तरफ। प्रीवियस स्कूल का मतलब क्या है, जिस स्कूल में आपने एट्थ क्लास अपनी पास की होगी, पास आउट की होगी, तो उन्होंने बताया कि at least fifty percent seats will be allotted to Delhi government aided और government aided schools students in each specialisation. यानी कि जो आपका फिफ्टी परसेंट सीट्स हैं वो तो आपकी दिल्ली गवर्नमेंट के स्कूल्स की होगी। यानी कि जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पचास प्रतिशत जो सीट्स भरी जाएंगी एस ओ एस सी में वो आपकी गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों की भरी जाएंगी, और जो पचास परसेंट सीट होगी वो आपका गवर्नमेंट स्कूल और आपका एडेड गवर्नमेंट स्कूल या फिर प्राइवेट स्कूल जो है उनके बीच में कॉम्पिटिशन होगा, और जिसकी ज़्यादा हायर कट ऑफ लगेगी उसको मिलेगी वो, ठीक है।
क्लियर? उसके बाद इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स बताई है। देखो वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो सकती है क्योंकि मैंने यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी है बिल्कुल डीप में और अच्छे से, ताकि आप सभी कंफ्यूज ना हो। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा वीडियो खत्म होने के बाद। तो इंपॉर्टेंट डेट्स की बात की जाए तो इन्होंने कहा है कि जो आपके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन है वो कब से चालू हो जाएंगे, तो वो हो जाएंगे आपके 20 दिसंबर 2022 से, ठीक है। उसके बाद फिर इन्होंने कहा है कि जो आपकी क्लोजर डेट होगी रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन फॉर्म्स की वो होगी जनवरी 10 2023, यानी कि 10 जनवरी 2023 को आपके ये जो फॉर्म है भरने बंद हो जाएंगे, उसके बाद नहीं स्टार्ट होंगे दोबारा से, तो 10 जनवरी से पहले पहले भर लो। उसके बाद फिर इन्होंने कहा है आपको देखो 30 दिन का टाइम तो मिल ही गया है, नहीं 30 नहीं सॉरी 20 दिन का मिला है, तो 20 दिन बहुत होते हैं, जल्दी से भरो भाई। मैंने भी आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है, बहुत जल्दी दे दी है। आज 20 तारीख है और सॉरी आज 20 नहीं है, आज 21 है, कल थी 20, ठीक है। तो कल आपके लिए वीडियो आई थी कि आपके एडमिशन फॉर्म्स जो हैं वो निकल चुके हैं, आज 21 है, तो आज मैं सारी जो आपकी वीडियो बना रही हूँ आप सभी के लिए, ठीक है। तो अब इसमें नेक्स्ट दिया हुआ है कि जो आपकी करेक्शन डेट होगी, लास्ट करेक्शन डेट फॉर्म में कुछ करेक्शन करने के लिए भी आता है, विंडो ओपन होती है कि जैसे किसी किसी बच्चे से कुछ गलत भर दिया जाता है फॉर्म में जो कि उसकी सही इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, लेकिन प्लीज़ आप ऐसी गलती ना करें। आप पहले ये एश्योर कर लें कि आप सही ही इन्फॉर्मेशन अपने फॉर्म में भरें, ठीक है, ताकि बार बार फिर दिक्कत ना हो। तो फिर जो आपकी विंडो है करेक्शन विंडो, वो 17 जनवरी जो है वो उसकी लास्ट डेट होगी करेक्शन विंडो की। 17 जनवरी के बाद आप करेक्शन विंडो को ओपन नहीं कर सकते हैं। आपका एडमिट कार्ड कब डाउनलोड होगा, इन्होंने बताया है कि जो आपका थर्ड वीक होगा ना जनवरी का, उसमें आपके एडमिट कार्ड्स डाउनलोड हो जाएंगे। और इन्होंने यहाँ पे डेट इसलिए नहीं बताई क्योंकि डेट आगे पीछे हो जाती है इसीलिए, ठीक है। तो ये लगा लीजिए 17 जनवरी के बाद आपके एडमिट कार्ड कभी भी डाउनलोड होने स्टार्ट हो सकते हैं। एंड then आपका राउंड वन का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट वीक ऑफ फेब्रवरी, यानी कि जो आपका फरवरी का पहला महीना होगा उसमें आपके जो आपके एग्ज़ाम्स हैं एंट्रेंस एग्ज़ाम्स वो स्टार्ट हो जाएंगे। तो मेरे ख्याल से आपकी तैयारी आपके जनवरी में पूरी अच्छे तरीके से हो जानी चाहिए, ठीक है। अब इन्होंने कुछ और चीज़ें बताई हैं कि आपको क्या क्या चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, तो प्लीज़ आप इसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा रुक रुक के दे रही हूँ आपको, जैसे कि आपके पास बहुत सारी चीज़ें होनी ज़रूरी होती हैं, ठीक है। तो उन सबको देखिए और फिर आप कर सकते हैं, ठीक है। स्टेप वन है, रोक रोक के आप देख सकते हैं वीडियो को, मैं पूरा नहीं करवा रही हूँ इसमें क्योंकि फिर बहुत लॉन्ग हो जाएगी, मैं सीधे फिर आपको फॉर्म भरना बता दूँगी। स्टेप टू है, फिर स्टेप थ्री है, फिर आपका स्टेप फोर है, फिर आपका स्टेप फाइव है, एंड then आपका स्टेप सिक्स है और यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा सब कुछ। उसके बाद यहाँ पे आपको एक चीज़ क्लिक करनी होगी, इसको, ये जो बॉक्स है ना छोटा सा, इसको आपको यहाँ पे ऐसे टिक करना है, ठीक है, टच करना है। इसमें लिखा हुआ है I have read all the instructions carefully and I am fully responsible for all the details filled in the application form, यानी कि मैंने ये सारी जो इंस्ट्रक्शंस है इसको अच्छे तरीके से रीड कर लिया है और अब मैं पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल हूँ, निर्भर हूँ इस जो ये डिटेल्स मैं दूंगी इस एप्लीकेशन फॉर्म में उसके लिए। तो फिर आपको ये टिक करने के बाद आपको क्या करना है, मैं जल्दी से इसे टिक कर देती हूँ, राइट, ये टिक हो गया यहाँ से। इसके बाद आपको यहाँ पे ये जो क्लिक here लिखा हुआ है इसको आपको टिक करना है, मैंने ये कर दिया इसको। उसके बाद क्या ओपन हुआ है, उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो फॉर्म आपका पूरा अच्छे तरीके से निकल चुका है। इसमें आपको पहले आपका पूरा नाम फिल करना है, यानी कि जो कैंडिडेट है उसको अपना नेम डालना है। यहाँ पे कुछ भी नेम डाल दो, जो मतलब कुछ भी क्या, जो आपका नेम है वही डालोगे तो वो डाल दो, ठीक है। सेकेंडली आपको इसमें दिया हुआ है यहाँ पे आपका जेंडर, यानी कि आपका जेंडर क्या है, मेल है तो मेल डालेंगे, फीमेल है तो फीमेल डालेंगे।
Please select your gender. कृपया अपना जेंडर चुनें।
तो यहाँ पे आपने देखा कैसे यहाँ पे इन्होंने बोला है पूरा पूरा कि अपने जेंडर को सिलेक्ट करें, तो आप यहाँ से जेंडर को सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड then आपको यहाँ पे थर्ड में मोबाइल नंबर जो है वो फिल करना है, अपना कॉन्टैक्ट नंबर। फिर आपको ईमेल आईडी फिल करनी है अपनी, यहाँ पे जो भी ईमेल आईडी आप उसको आ, मतलब हमेशा वो चली हुई है उसे आप अपडेट रहते हो, उसे आप चेक करते रहते हो, प्लीज़ उसे ही डालना, और मोबाइल नंबर भी वही डालना जो आपका चल रहा है इस टाइम पे। फिर आपको अपना पिन कोड डालना है, यानी कि अपना एड्रेस डालना है। जैसे दिल्ली में कोई कोई रहता है ना, आपका एड्रेस नहीं होता वन वन ज़ीरो ज़ीरो, किसी का टू होता है, किसी का ट्वेंटी एट होता है, ठीक है, इस तरीके से किसी का और होता है, मतलब पीछे के जो दो नंबर हैं ये आपके हो जाते हैं, आगे के तो ये सेम ही रहते हैं। तो ये आपका पिन कोड होता है, ये आप डाल दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिक्स्थ जो है वो दिया हुआ है कि आप कौन सी क्लास में अप्लाई कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली आप class 9th के लिए अप्लाई कर रहे हैं अभी, तो वही डालेंगे, ठीक। उसके बाद वन सेकेंड, फिर इन्होंने दिया है कि क्या आप एट्थ क्लास के एकेडमिक ईयर में बाईस से तेईस जो आपका सेशन है उसमें क्या आप पास हो जाएंगे, मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आप पास हो जाएंगे, अभी पास तो हुए नहीं हैं, तो ऑब्वियसली आप पास हो जाएंगे। जिसको लगता है पूरा पूरा वो प्लीज़ इसको येस करें, और जिसको नहीं लगता है वो नो भी कर सकता है, पर मेरे ख्याल से येस ही करना है, सबको येस करना है, सभी पास हो जाएंगे, मुझे पता है पास होना कोई बड़ी बात नहीं है, तैंतीस परसेंट ही तो लाने हैं, तैंतीस में से मान लो आपके पचास परसेंट आ गए तो भी आप एलिजिबल हैं, इसलिए सब येस कर देना इसको। येस करने के बाद एंड then आप यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन डालें, ये जो दिया हुआ है इसे टच करेंगे, ठीक है, और फिर आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। कुछ आपको रजिस्ट्रेशन आईडी, पासवर्ड वगैरह दिया जाएगा।
और फिर उसके बाद आपका काम ख़त्म हो जाएगा। जो आपको पासवर्ड दिया हुआ होगा प्लीज़ उसे सेव करके रखना, उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। और उसे कहीं लिख भी सकते हैं आप, उसे याद रखना ताकि आप बाद में उससे काम ले सकें, क्योंकि उसका बहुत ज़्यादा जो है यूज़ होता है एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते वक्त। ठीक, तो यहाँ से मैंने आपको पूरा एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिल करना दिखा दिया है। मेरे ख्याल से आपको आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी एंड I hope आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो किस किस के लिए हेल्पफुल रही है जल्दी से लाइक का जो बटन है उसे प्रेस करके मुझे बताएं एंड अपने फ्रेंड्स में इसे शेयर करें ताकि वो भी आपके ही स्कूल में एडमिशन ले सकें, ठीक है। कोई कंपटीशन नहीं बढ़ेगा बल्कि मज़ा आएगा अगर आपका फ्रेंड भी आपके ही स्कूल में आ रहा है तो, ठीक। और आप एक छोटा सा काम और करेंगे, जल्दी से कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी है। कोई दिक्कत है तो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। Telegram group को ज़रूर ज्वाइन करना है आपको, उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स को हमेशा देखना है वीडियो के, उसमें बहुत सारी लिंक्स आपको दी जाती है जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। और अगर आप न्यू हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में जो बेल आइकन है उसे कर दे प्रेस, ताकि इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोस आपके पास जल्दी से जल्दी आती रहे, उनके नोटिफिकेशन टाइम से आते रहें और आप अपडेट रहें। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching this video, stay tuned.